Hello everyone, today we are going to build up some content to speaking English. Someone to ask these type question. First is tell me about orange. Say something about orange. Speak five sentence on orange. जब हमें संतरों से रिलेटेड सेंटेंस बनाना हो तो हम किस तरीके से बनाएँगे, यही इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये संतरे हैं। ये का English दीस होता है। दीस का प्रयोग तब करते हैं जब यह दो या दो से अधिक संतरे पास में हों और आर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे। ऑरेंज बहुत सारे हैं, इसलिए यहाँ पे एस लिखा हुआ है, इसलिए ऑरेंज पढ़ेंगे। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा these are orange. संतरे पेड़ों पर उगते हैं। ऑरेंज मतलब संतरा, ग्रो मतलब कि उगना, ट्रीज मतलब पेड़ों में। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा orange grow on the trees. ये रसदार या रसीले और मीठे होते हैं। रसदार को English में हम जूसी कहते हैं और मीठे को स्वीट कहते हैं। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा these are juicy and sweet. मुझे को I like मतलब पसंद, ऑरेंज मतलब संतरा। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा I like orange. कुछ संतरे बहुत खट्टे होते हैं। कुछ मतलब सम, ऑरेंज मतलब संतरा, बहुत मतलब वेरी, खट्टे मतलब सॉर। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा some orange are very sour. बहुत से लोग रोजाना ताज़ा संतरे का जूस पीते हैं। बहुत से लोग को हम English में कहते हैं मैनी पीपल। ड्रिंक मतलब पीना, फ्रेश मतलब ताज़ा, ऑरेंज मतलब संतरा, जूस मतलब हम जूस के सेंस पे यूज करते हैं जो रसीला होता है, एवरी डे मतलब प्रत्येक दिन। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा many people drink fresh orange juice every day. We can make some question related to plants like first one is tell me about plants, say something about plants, speak five sentence on plants. तो चलो देखते हैं किस तरीके से हम सेंटेंस बना पाते हैं प्लांट्स से। ये पौधे हैं। ये को हम English में दीस कहते हैं जो नियर बाय हो और दो से अधिक हो। plants मतलब बहुत सारे हैं प्लांट, इसलिए हम यहाँ पे एस का प्रयोग करेंगे। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा these are plants.
पौधे सजीव चीजें हैं ये कह सकते हैं, या फिर पौधे सजीव होते हैं। सजीव को हम लिविंग थिंग्स कहते हैं। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा plants are living things. कुछ पौधे बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं। कुछ मतलब सम, plants मतलब पौधे, बिग मतलब बड़ा, स्मॉल मतलब कि छोटा। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा some plants are big and some are small. पौधों को बढ़ने के लिए हमेशा मिट्टी, पानी और हवा की जरूरत होती है। plants मतलब कि पौधे, ऑलवेज मतलब हमेशा, नीड मतलब जरूरत होती है, सॉइल मतलब मिट्टी, वाटर मतलब पानी, एयर मतलब कि हवा, ग्रो मतलब बढ़ने के लिए। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा plants always need soil, water and air to grow. Air to grow मतलब कि उसे वृद्धि के लिए। स्पोकन English में milk से रिलेटेड इस तरीके के क्वेश्चन सुनने को मिलते हैं, जैसे कि tell me about milk, say something about milk, speak five sentence on milk. तो चलो हम इसी से रिलेटेड सेंटेंस फॉर्मिंग करते हैं। मेरी माँ रोज ताज़ा दूध खरीदती है। माय मतलब मेरी, मदर मतलब माँ, बाय मतलब खरीदना, फ्रेश मतलब ताज़ा, milk मतलब दूध, एवरीडे मतलब रोज। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा my mother buys fresh milk every day. यहाँ पे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज होने की वजह से वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए हम बाय में एस लगाए हैं, राइट। मैं सुबह दूध पीता हूँ। मैं मतलब आई, ड्रिंक मतलब पीना, milk मतलब दूध, इन दी मॉर्निंग मतलब सुबह। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा I drink milk in the morning. दूध का रंग सफेद होता है। milk मतलब दूध, कलर मतलब कि रंग, वाइट मतलब सफेद, इज मतलब है। milk कलर इज वाइट। यह हमारी हड्डियों और दांतों के लिए अच्छा है। गुड मतलब कि अच्छा, अवर मतलब हमारे, बोन्स मतलब हड्डी, टीथ मतलब दांत, फॉर मतलब के लिए। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा it's good for our bones and teeth. दूध हमारे शरीर को मजबूत और स्वस्थ बनाने में मदद करता है। milk मतलब दूध, हेल्प मतलब मदद करता है, अवर मतलब अपने, बॉडी मतलब शरीर, बिकम मतलब बनाने में, स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत और हेल्दी मतलब स्वस्थ। तो कंप्लीट सेंटेंस बनेगा milk helps our body become strong and healthy.
I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.